हेलो दोस्तों नमस्कार श्वागत है आप सभी का अपने योटूब चैनल तन्वी की रसोई में तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ थोड़े से गेहूं के आटे से और आलू से बने बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटे नाश्ते की रेसिपी आज की ये नाश्ते की रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी इसे मैंने बिल्कुल आसान तरीके से बना करके तयार किया है घर की सामान से इसे आप बहुत याजानी से बना करके तयार कर सकते हो तो चलिए इस मज़िदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करें तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 3 मीडियम साइज के उबली हुए आलू ले लिया है आलू को हमें कद्दू कस कर लेना है आलू को उबाल करके थुझा सा फ्रीज में रख दिया हलका सा ठंडा हो जाए तब इसको यूज में लेना है तो भी आप देख सकते हो इसी तरीके से सारे ही आलो को मैंने कद्दू कस कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्यास प्यास को बारीक बारीक काट लेना है और अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक से कदूकस किया हुआ अध्रकलसं का पेस्ट और बारीक कटी हुई हरी धनिया हम इसमें डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे हरी मिर्ची तो यहाँ पर हरी मिर्च भी हम थोड़ासा डाल देते हैं तीखा आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम जादा कर सकते हो और अब हम इसमें डाल देते हैं आदा चमच खड़ा जीरे खड़े जीरे का फ्लिवर इसमें बहुत ही बढ़िया लगता है दोस्तों और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी से फ्लिवर, फुल, चट पटे मसाले जिसे की जो वारा दाशता है नो बहुत ही ज़ादा टेस्टी और बहुत ही चट पटा बनेगा तो आदा चमच मैंने दमालू मसाला डाल दिया है और आदा चमच मैने इसमें डा दिये चाट मसाला, थोड़ा सा चिली, फ्लैक्स, आदा चमच, धनिया पाउडर रो थोड़ा सा चाट मसाला इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के according नमक, नमक आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़ादा कर सकते हो कम मसालों में बहुत ही ज़ादा टेस्टी और बहुत ही चटपटा नास्ता बन करके तयार होता है तो सभी मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से बढ़ियां से हमें इसको मिक्स कर लेना है दोस्तों तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो आलू और मसाले को मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है फाइनली हमारा बहुत ही चेटपिटा और बहुत ही टेस्टी आलू का मसाला बन करके तैयार हो गया है तो आप हम लगाएंगे हाथ में थोड़ा सा रिफाइंड ओयल और थोड़ा सा वोशन इस तरीके से हाथ में लेंगे नेम्बू के जितना एक बड़े नेम्बू के जितना और इस तरीके से गोल गोल करके इसको हम हाथों की हल्फ से चप्टा करेंगे यानि कि हमें इसको टिक्की का शेप देना है तो दूसरी टिक्की को भी इसी तरीके से बना लेंगे तो यहाँ पर हमें 5 चमज की करीब गेहूं को आटा लेना है, खाना खाने वाली चमज से 5 चमज में गेहूं को आटा लोगी और इसके बाद अब हम आठे में मिक्स करेंगे काला तिल तो यहाँ पर आदा चमज की करी मैंने इसमें काला तिल डाल दिया है आप इसकी जगह सफेद तिल भी डे सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है और थोड़ा समय ने इसमें डाल दिया है चीली फ्लेक्स और इसके बाद अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी बारी कटी हुई हरी धनिया डालेंगे और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बारी कटी हुई हरी मिर्च टेस्ट के हिसाब से रमक सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और mix करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसकी slurry त्यार करेंगे तो यहाँ पर इकठे सारा पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसको बढ़िया से फेटेंगे इस तरीके से पहले इसको mix करेंगे और इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको बढ़िया से फेटते जाएंगे तो अभी आप देख सकती हूँ ये भी काफी गाड़ा है तो अभी हमें इसको और जादा पतला करना है तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डालूँगी इसको बढ़िया से फेट लूँगी तो ये लिजए फाइनली हमारी सलली बन करके तयार हो गई है तो अब हम एक टिकी को उठाएंगे इस तरीके से और अब हम सलली में इसको डिप करेंगे और इस तरीके से चमच की हेल्फ से हम इसको फ्राइ करेंगे तो अब हम इसको गरम गरम तेल में फ्राइ होने के लिए ड डाल सकते हैं, आप चाहें तो इसको चमशे भी डाल सकते हैं, तो इस तरीके से एक एक करके जितना एक बार आ जाता है, एक बार में तेल में उतना ही हम इसमें डालेंगे, तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक बार में जितने आ गए हैं, उतना मैंने डाल दिया हैं, सारे ही नास्ते को मैंने पलट दिया है और पलटने के बाद दोनों तरफ से बढ़ियां से हमें इनको फ्राइ करना है थोड़ी थोड़ी देर पे हमें इनको उलटते पलटते वे दोनों तरफ से बढ़ियां से फ्राइ करना है और इसका कलर देखे ये दिखने में बहुत ही ज चटपटा नास्ता बना करके तैयार कर सकते हैं तो अभी आप देश सकती हैं यह नास्ता बहुत ही बढ़या से फ्राइ हो गया इन्हें में बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया यह दिखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और यह बहुत ही अच्छे से फ्राइ हो तो अब यहाँ पर आप देख सकते हूं सारे नाशते को डालने के बाद अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा गरम तेल डालेंगे और इसके बाद हम तुरंद चेल को पलड़ेंगे तो ध्यान रखिए थोड़ी देर इनको फ्राइ होने दिजी इसके बाद इनको पलट दीजिए तो उम्मीदे दोस्तों कि आज की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बैल आइकन को प्रेस करें और प्रेस करें तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये भी बहुत ही अच्छे से फ्राइ हो गए हैं सारे के सारे नास्ते बहुत ही अच्छे से सिग गए हैं तो अब हम इनको अलग प्लेट में निकाल करके रख लेते हैं तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही नास्ते को मैंने ए